Hello friends, I am Nisha. Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज मैं निशा की रसोई में बनाने जा रही हूँ शाही खोवा मटर पनीर की रेसिपी। ये शादी पार्टी में बनती है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस होती है। रेस्टोरेंट में आप इसको खाए होंगे, बहुत ही पसंद आती है सबको। तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से घर पे हम कैसे बना सकते हैं, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो तड़के के लिए यहाँ पे मैंने एक पिंच हींग ली है, दो तेज़पत्ते लिए हैं, दो लौंग लिए हैं, दो हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और आधा चम्मच जीरा लिया है फ्रेंड्स। तो आप अगर ये सब खड़े मसाले नहीं डालने चाहते हैं तो जीरा और हींग डाल दीजिएगा, इनको छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक गांठ लहसुन की ली है, चार हरी मिर्च, दो हरी मिर्च और चार लाल मिर्च ली है तीखी वाली, एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार टमाटर। इनकी हमें ग्रेवी बना लेनी है साथ में सबको पीस कर। और यहाँ पे बारीक करके चार प्याज को मैंने बारीक कट कर लिया है इस तरह से। आप पेस्ट भी बना के डाल सकते हैं, मगर मैं बारीक कट के डालूँगी, बहुत टेस्टी लगेंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स टमाटर की प्यूरी बना ली। और यहाँ फ्रेंड्स एक गैस पर कढ़ाई रख ली है, उस पर दो चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है। आप यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, वैसे इसे बटर में बनाया जाता है या देसी घी में तड़का लगाएँगे तो और टेस्ट इसका इनहेंस्ड होगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने तड़का डाल दिया है, तड़का ब्राउन हो गया है। दो तेज़पत्ता मैंने डाला है, दो लौंग, दो हरी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा और आधा चम्मच जीरा और एक पिंच हींग। इससे मैंने तड़का दिया है। इससे खुशबू हमारी ये शाही सब्जी में इसकी खुशबू और बढ़ जाएगी। और यहाँ पर मैंने जो बारीक कट करके चार प्याज लिए हैं, इसे हमने इसको भूनना है। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पे इसको गुलाबी होने तक हमने भून लिया है दो मिनट। और उसके बाद यहाँ पर हम काजू डाल देंगे। फ्रेंड्स इसमें किशमिश भी पड़ता है और काजू भी पड़ता है, तो आपको जो जो पसंद हो आप वो डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ थोड़े से काजू डाले हैं दस बारह पीस। और यहाँ टमाटर, अदरक, हरी मिर्च और लाल मिर्च का मैंने पेस्ट बना लिया है। ये मैंने खोआ लिया है, सौ ग्राम है, आप देख सकते हो सौ ग्राम ये खोआ है, फ्रेश खोआ है। तो अगर आपका जमा हुआ खोआ है तो आप कद्दूकस कर लीजिएगा, मेरे हाथ से ही ये अच्छे से मिक्स हो जा रहा है, फूट जा रहा है, क्योंकि अभी ये फ्रेश है और बिल्कुल मुलायम है। तो इस तरह से इसको हाथ से हम क्रश कर लेंगे। अगर नहीं भी करेंगे तो अगर ठोस है तो कद्दूकस कर लीजिएगा, नहीं तो ये ऑयल में जाकर मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो टमाटर की प्योरी बनाई थी उसे हम डाल लेंगे और इसे अच्छे से हमें मीडियम फ्लेम पे भूनना है। और साथ ही साथ जो मिक्सर में जो मसाला रह गया है उसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर और उसको भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर सारा मसाला निकल आएगा और मसाले भी हमारे अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे। तो इस तरह से इसको हमें भून लेना है और गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है फ्रेंड्स। और स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे, क्योंकि हमने टमाटर डाला है, टमाटर जल्दी भुन जाएंगे हमें नमक डालने से। तो यहाँ पे स्वाद अनुसार ही हमें नमक डाल लिया और इसे अच्छे भूनते हुए चार पाँच मिनट हो गए हैं। अब यहाँ पर हम एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच से भी कम, एक चम्मच का चौथाई भाग हम हल्दी डालेंगे। हल्दी का कलर हमें नहीं चाहिए, इसलिए हम हल्दी कम डालेंगे। और लाल मिर्च, ये कश्मीरी लाल मिर्च है तो ये आधा चम्मच हम डाल देंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। क्योंकि हमने खोआ डाला है तो थोड़ा वाइट वाइट सा कलर दिखेगा, तो इसलिए मैंने थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। और इसे ढक से पाँच मिनट हम कुक कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो कर दिया है, पाँच मिनट कुक हो गए हैं। देखिए हमारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं, ऑयल सेपरेट हो गया है और कितना अच्छा लग रहा है ये मसाला भुनने के बाद। खुशबू पूरे घर में महक रही है। और इसी तरह से हमें सारे मसालों को भून लेना था। तो पाँच मिनट मसालों को भूनने के बाद ऑयल सेपरेट हो गया है, दानेदार हो गए हमारे मसाले। और यहाँ पर हम इसमें सौ ग्राम खोआ मिक्स कर लेंगे और इन्हें अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और ये जब खोआ अच्छे से इसमें भुनेंगे तो इसका टेस्ट और इन्हेंस्ड होगा, बहुत ही टेस्टी हमारी ये शाही खोवा पनीर मटर की आपकी रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से हमें मसालों के साथ अब हमने जो खोआ डाला है तो साथ में दो मिनट इस तरह मसालों के साथ उसको भून लेंगे। और उसके बाद हम इसमें हरी मटर यूज़ करेंगे। तो ये मटर हमारी अभी फ्रेश है तो टाइट होती है, तो साथ ही साथ में हम इसे भूनेंगे कि ये भी सॉफ्ट हो जाएँगी। अगर आप चाहते हैं कि लाल मटर साथ में ना भूनना तो इस मटर को आप बॉईल करके तब आप डालिएगा, क्योंकि ये फ्रेश है, फ्रेश मटर टाइट होती हैं। तो इस तरह से आप फ्रीजर मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप पहले खोआ को भून लीजिएगा तब इसको डालिएगा। तो यहाँ पर इसको हम पाँच मिनट के लिए ढक दिए हैं अच्छे से कुक होने के लिए। गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है। और यहाँ पर हम पनीर को कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो पनीर ली है, उसके इस तरह से पीसेस क्यूब में कट कर ली हैं। आपको जैसे पसंद हो वैसे आप कट कर लीजिएगा। आप पनीर को सेक भी सकते हैं, हल्का ऑयल डालकर उसको हल्का ब्राउन कलर कर सकते हो, उससे भी टेस्ट और बढ़ जाएगा। और ये देखिए हमारी खोआ और मटर अच्छे से भुन गए हैं, मटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसी जगह पर हम इसमें शाही बना रहे हैं। तो यहाँ पे फुल क्रीम एक ग्लास हम दूध यूज़ करेंगे। ये ढाई सौ ग्राम दूध है फुल क्रीम का। तो अब इसको हम डालेंगे इसकी ग्रेवी के लिए, जिससे कि इस पनीर की सब्ज़ी का टेस्ट लाजवाब हो जाएगा और इतना बढ़ जाएगा, बिल्कुल शाही अंदाज वाली ये सब्ज़ी बनेगी। और एक ग्लास उसी ग्लास से हम पानी डालेंगे, क्योंकि हमारे मटर में हल्की फुल्की कसर होगी पकने की और मसालों की पकने की, तो वो भी कंप्लीट हो जाएगी यहाँ पर। इसको अब हम ढककर पाँच से छः मिनट, करीब सात मिनट ऐसे हम इसे कुक होने देंगे अच्छे से, जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए, हमारी ग्रेवी अच्छे से पक ना जाए। तो यहाँ पर हम इसे पाँच से छः मिनट हम पकने देंगे। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हमारी पाँच छः मिनट हो गई है ग्रेवी को पकने में। कलर कितना अच्छा आ रहा है, कितना प्यारा कलर दिख रहा है ग्रेवी का। और आप देख सकते हो खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, यकीन मानिए इसको ट्राई ज़रूर करिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि ये सब्ज़ी कितनी डिलीशियस होती है। अब ये बॉयल अच्छे से आ गया है, पाँच मिनट कुक हो गई है, तो अब यहाँ पर हम अपनी पूरी पनीर ऐड कर लेंगे। जैसे कि मैंने बताया फ्रेंड्स, आप पनीर को हल्का ब्राउन करके भी डाल सकते हैं तो भी बहुत अच्छी बनेगी। और मैं इस तरह से बनाऊंगी, पनीर बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी।
बिल्कुल ख़राब नहीं। पनीर जब भी आप बनाएँ, बिल्कुल सॉफ्ट पनीर का यूज़ करें, बहुत ही टेस्टी बनेगी। हार्ड पनीर अगर यूज़ कर रहे हैं तो उसे हल्का फ्राई करके आप गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डाल के डाल दीजिएगा तो वो पनीर हमेशा सॉफ्ट बनी रहेगी आपकी सब्ज़ी में। अब इसको हम छः मिनट के लिए ढककर कुक कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स छः मिनट हो गए, हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी कुक हो गई है, कितना प्यारा कलर आया है। ये शाही मटर पनीर खोआ की रेसिपी का। और यहाँ पर मैं आधा चम्मच गरम मसाला डालूँगी लास्ट में और गरम मसाला डाल के एक मिनट के लिए मैं इसे ढककर कुक करूँगी, जिससे कि मसाले का जो फ्लेवर है, टेस्ट है, वो इसमें अच्छे से इनहेंस्ड हो जाए, फ्लेवर खुशबू बहुत अच्छे से आ जाए। तो इस तरह से चलाते हुए हम इसे हम ढक देंगे। और यहाँ देखिए हमारी सब्ज़ी को ढककर करीब पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारी लाजवाब सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया। अब इसमें हम थोड़ी सी हरी धनिया के पत्ते डाल लेंगे। इससे देखिए कितना अच्छा थिक ग्रेवी की ये पनीर बनी है, जैसे शादी पार्टियों में बनी होती है, हमें सबको बहुत पसंद आती है। लोग इसमें टूट कर लेते हैं पनीर, वो वही पनीर की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। तो फ्रेंड्स, अगर ये खोया मटर पनीर की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके मुझे लिखकर ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी और ये सब्ज़ी कैसी लगी आपको। फ्रेंड्स, बनाइएगा, ट्राई करिएगा, तभी आपको इसका टेस्ट और फ्लेवर पसंद आएगा और बता सकेंगे कि ये बिल्कुल शादी पार्टी वाली सब्ज़ी है कि नहीं है। तो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं या फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करना, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें और अपनी फ्रेंड्स फैमिली के साथ सोशल मीडिया पे मेरे चैनल मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा जिन फ्रेंड्स ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है और मेरी वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो उन्हें सबको तो है दिल से मैं thank you बोल रही हूँ, शुक्रिया कर रही हूँ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप मेरे चैनल को पसंद कर रहे हैं, मेरी रेसिपी को पसंद कर रहे हैं। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video friends, bye bye.